एक बार एक अमीर आदमी एक हाईवे से जा रहा था तो एक गरीब वहां बैठा था वो विचारा भीक मांग रहा था यह हर दिन वहां से आता था तो देखता था गरीब विचारा भीक मांग रहा है बड़ी दया आगई इसको बोले रहे यार क्या है यह भी तो इनसान है इसको जीने का हक है यह धूप में बैठा भीक मांग रहा है एक भी उतरी गया वो बोला कि कितना कमा लेते हो बोला साब क् 20-30-40-50 उरुपय हो जाता कुस्तो बांग मांगे ज्यादा कुछ ऐसा नहीं है बोले देखो तुम तो यहां बैठते ही हो एक काम करो मैं तुमको एक धन्दा देता हूँ तुमको मैं काम देता हूँ वो काम करो तुम पैसा कमाना बोले साब क्या काम है बोले मेरा एक फाम हाँस है मेरा वहाँ पर बहुत सारा सब्जी उगता है मैं वो सब्जी तुमको लाके देता हूँ तुम खली यहीं तो बैठे रहते हो वो सब्जी बस बिछा के यहां बैठ जाओ और एकदम फ्रेश सब्जी है एकदम तुनन बिकेगा तो बोले तो वो बोला कितना मिलेगा मेरेको तो बोला वो बोला गरीब बोला कि सर कम से कम मैं मुनाफा में दस परसंट मेरा होगा दस टका तब जाके मैं यह मेहनत करूँगा बोला दस टका नहीं नबबे टका तुमारा बहुत अची बात है तो ये हर दिन ऐसा करने लगा जाता है वहाँ सुबह जाता था जाके फार्म से लिए काता था सबजी याँ पीछा था अरे थो घंटे में ख़ता हूँ सबजी एकदम फ्रेश सबजी बनके आ रही एकदम और कम रेट रखा है तो उसका रेट बता रहे एक मेहना गया, दो मेहना गया, पैसा कमा रहा है तो ये हर मेहने क्या अंत में आता था और बोता था दस परसंड मेरा दे दो तो एक मेहना दिया, दो मेहना दिया, तीन मेहना दिया, चार मेहना दिया पांचवे मेहना सोचने लगा ये गरी यार सुबह मैं जाता हूँ मैं वहाँ से सबजी उठा के लाता हूँ मैं यहाँ बैठता हूँ दिन बर मैं पैसा लेता हूँ यह बेटा अपना गाड़ी में आता है और महिना में एक हज़ार पने के चल जाता है यह तो सही नहीं है तो नेक्स साम जब देने लगा थोड़ा इसकी टार्ट हुआ और यह बोला सर थोड़ा ज़्यादा नहीं रहा दस परसें ज़्यादा नहीं हो गया फिर अगले मैंने आया और बोला जब वो मांगने आया तो बोला सर आप दस परसें नहीं दूँगा मैं पूरा महनत मैं करता हूँ मैं जाता हूँ आपके फार्म सब्जी मैं लेके आता हूँ मैं यहां बैठता हूँ मैं कमाता हूँ मैं पैसा लेता हूँ मैं तोल मोल करता हूँ आप के बला आते हो और ले जाते हो फट ले एक जार रुपिया दस परसेंट विकारी बनने के लायक ही है, पढ़े रहे हैं इपन, कल से बंध, वहां कॉल कर दिया, बोला है, इसको कोई दरकारी सब्जी देने की, अब रफावास में, वहां ही बन के आ गया, फिर भिक मांगनी पड़ी उसको, आप समझे रहे हैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, चोबीस दे रहे हैं, हवा, पानी भगवान दे रहे हैं सूरेद बधावान दे रहे है, आप जब भगवान बोल है भाई तु मेड़े 2 घंटा निकाल ले 10 स्ट, हम क्या बोलते हैं भगवान 10 परसन बहुत मांग रहे हैं, हम बोलते हैं नेे लुक्त आप। तो जब भगवान बोले भाई 16 माला कर ले कम से कम 2 गंटा दे दे मेरे को बहुत जादा है भगवान ने दे सकता भगवान बोले कि तू लायक नहीं है मनुष्रे के निकल जाए यहां से समझे रहे इस बात को देखिए ये बात मानिए तो कहानी थी लेकिन समझे हमको जो भी म अगर भगवान न चाहते तो ऐसे कितने लोग है जिनको रात को भूका सोना पड़ता है पड़ता ही नहीं पड़ता है आप बड़े भागे साली है कम से कम हमारे दो हाथ पाउं तो सलामत है हम जब जाते ट्रावेल करते आप देखते नहीं हो लोगों को कोई अंदा है कोई कोई बहरा है कोई गुंगा है आप बड़े भागे साली है कि आप सही सलामत है आप देख सकते हैं आप हाथ आपके हाथ पाउप कुकिंग कर सकते हैं आपको कमाने की छमता दिया भगवान ने तो अगर आप उसमें से थोड़ा भगवान को नहीं दोगे वापस तो हम कितने बड़े कंजूस हो गए आप सोचें कितने बड़ाम कंजूस है है ना तो कोविट के समय में एक बड़ा आदमी को कोविट हो गया वो हस्पिरेट में एड्मीट हुआ हॉस्पिरेट का बिल आया 10 लाग रुपिया उसमें 6 लाग बिल ऑक्सिजन का था तो देखके बिल देखके रोने लग गया डॉक्टर बोले क्या हो गया साब बिल पे नहीं कर पाऊ कुछ मदद चाहिए गया बोले बिल देखके नहीं रो रहा हूं मैं बोले ऐसा मैं 10 लिया आज तक बिल नहीं आया अभी दस दिन में यह मैं 10 दिन का उक्सिजन पाया तो छेला कभी ला रहा तो सोचिए तो थुरा दिमाग लगाईए सोचिए हम कितने रिणी है भगवान के भंगवान के नहीं आप सब भी के रिणी हम लोग देवताओं के रिणी आप यह ब देवताओं के रिणी बन के अपलो